तो दोस्तों Uttarakhand में एक बड़ी एक डेवलपमेंट हो चुकी है, वो है UCC bill का पास होना। तो UCC, इतनी बार आपने ये वर्ड सुना होगा, चाहे अगर कोई इलेक्शन रैली में या डिबेट में, UCC is uniform civil code, है ना। ये देखो, ये बड़ा बड़ा लिखा हुआ है Uniform Civil Code. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि दो तरह के ही कोड मतलब कानून रहते हैं देश में। मैं आपको बिल्कुल सरल तरह से चाहता हूं समझाना कि क्या-क्या बदलाव हुए हैं। मैं पिछले बहुत देर से, हमारे एक मित्र हैं वो सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं, उनके साथ मैं डिस्कशन में था कि मुझे कुछ कुछ चीज़ें बताओ। ऑफ कोर्स ये बहुत डिटेल में बताया उन्होंने मुझे, लेकिन मैं चाह रहा था कि थोड़ा सिंप्लीफाई करके जो चीज़ें UPSC के पॉइंट से इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो समझाऊँ अभी। ओके, तो यहाँ पर जैसे civil code में, जैसे आप जानते हैं, जैसे कोड का मतलब होता है कानून, है ना, कानून कि, और सिविल मतलब थोड़ा अगर आप देखें जो हमारी आम जिंदगी को, घरेलू जिंदगी को थोड़ा ज़्यादा गवर्न करता है। देखो अपना सिविल के साथ में पैरेलली एक और हमारे देश में कानून रहता है जो है वो है क्रिमिनल, है ना। क्रिमिनल कोड में अभी हम भेदभाव नहीं करते। क्या मतलब भेदभाव नहीं करते? अरे सर कि कौन हिंदू, कौन मुसलमान, कौन क्रिश्चियन, है ना, इसमें भेदभाव नहीं होता क्रिमिनल कोड में। अगर मान लो किसी ने मर्डर किया, एक्सीडेंट कर दिया और ऐसी कोई चीज़ करी तो उसमें भेदभाव नहीं होता कि किसको कितनी सज़ा मिलेगी। वो वहाँ पर कॉमन है, ऑलरेडी uniformity एग्जिस्ट करती है हमारे क्रिमिनल कोड में, मतलब कानून में। लेकिन अभी जो घरेलू कानून है, हमारे घरेलू कानून सर कौन से कौन से होते हैं? अरे घरेलू कानून प्राइमरीली देखो अगर आप, तो घरेलू कानूनों में कौन से कौन से आएंगे कि चार बड़ी बातें रहती हैं। जैसे शादी की बात है ना, कि अगर शादी करनी है वो हर एक धर्म में और हर जो तौर तरीके से अलग अलग तरह से होती है। ओके, शादी के बाद अगर शादी नहीं चल रही तो divorce की बात है ना, बच्चे पैदा होंगे उनकी इनहेरिटेंस की बात कि उनको कितना हक मिलेगा, ये सब जगह पे अलग अलग कानून है इसके कि हिंदू में कुछ और, मुसलमान में कुछ और। एंड उसके बाद है सबसे ही एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है अडॉप्शन। ये चार चीज़ें जो रहती हैं इंपॉर्टेंट हैं कि किससे शादी कर सकते हो, कैसे तलाक होगा एंड किसको प्रॉपर्टी मिलेगी एंड अडॉप्शन करनी है तो किस तरह से की जा सकती है। इस पर अभी uniformity नहीं है हमारे देश में। हिंदू का अलग सिस्टम है, मुस्लिम्स का अलग सिस्टम है, सभी का अलग है, जूज अलग हैं। जैसे अगर आप देखें ना प्राइमरीली कौन है, हिंदू एक जो लॉ है ये 1950 के बाद से इसका कोडिफिकेशन, कोडिफिकेशन मतलब ये लिखा जाना शुरू हो गया। पहले उसके पहले इतना क्लियरली लिखा हुआ नहीं था, लेकिन उसके बाद लिखा जाना शुरू हो गया। उसके बाद है मुस्लिम लॉ, ये अभी भी बहुत ही ज़्यादा जैसे अभी टुकड़ों में एग्जिस्ट करता है और बहुत सारी चीज़ें अभी भी ऐसे हैं कि बहुत डाइवर्सिफाइड हैं, इसको कोडिफाई करने का प्रोसेस जारी है। Then उसके बाद जैसे अगर मैं ब्रॉडली बता रहा हूँ आपको, जैसे कि और जैसे हिंदू में लॉ में आपको जैसे जैन भी दिखते हैं, सिख भी दिखते हैं, मुस्लिम लॉ हो गया, पर्सनल लॉ जिसको कहते हैं। एंड then उसके बाद अगर आपको देखते हैं कि क्रिश्चियंस का भी लॉ कानून अलग है, जूज का कानून, जूज का कानून अलग है। एंड जैसे है ना, आप समझ पा रहे हैं मतलब मेरी बात को कि, कि धर्म के हिसाब से कानून अलग अलग है। तो इसमें शादी ब्याह और इनहेरिटेंस अडॉप्शन अलग अलग तरह चलती है। इसको अभी यूनिफॉर्म करने की बात हो रही है। तो यहाँ पर इसीलिए जो अभी आइडिया है कि आप ऐसे कानून लेकर आएँ जो, जो कि सर्वसम्मति से बने। लेकिन अब यहाँ बात आती है कि कैसे बनेगी सर्वसम्मति, है ना। बहुत तरह के यहाँ पे हमारे डाइवर्स ग्रुप्स हैं, तो सर्वसम्मति बनाने के लिए बहुत टाइम से प्रोसेस चल रहा है। इवन कि हमारे Constitution में भी लिखा हुआ है जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल में कि हमें भारत में देर सवेर हम सब अगर हम भारतीय नागरिक कहलाएँ तो हम जैसे धर्म के बियॉन्ड जाकर हम एक Uniform Civil Code लें। दुनिया के ना बहुत सारी कंट्रीज हैं जहां पर ऑलरेडी ये civil code uniform है, वहां पे इतनी डाइवर्सिटी देखने को नहीं मिलती, लेकिन भारत में सिंस हम बहुत ही बड़ा और बहुत ही डाइवर्स कंट्री हैं, यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो इसलिए UCC एक हमेशा ऐसा ही मुद्दा रहा जो कि हमेशा ही डिबेट का शिकार रहता है, बहुत डिबेट रहती है यहाँ पर। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट की एक जज हैं, रिटायर्ड जज हैं, रंजना प्रकाश देसाई जी, अभी डीलिमिटेशन कमीशन को भी हेड करती हैं। अगेन डीलिमिटेशन कमीशन बहुत ही इंपॉर्टेंट कमीशन है, तो डीलिमिटेशन कमीशन की हेड भी हैं और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट की जज भी थी 2014-15 तक। उसके बाद वेरियस वेरियस केसेस में और वेरियस जो इंपॉर्टेंट जो जगहों पर भी इन्होंने अपना रोल निभाया। अभी 2022 तक she was heading this particular five member committee जो कि कैसे UCC लाया जाए। अब ना आप कहेंगे सर कि UCC पहला हमारा जो कोई state है जो ला रहा है Uttarakhand, सर गोवा में ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो गोवा में लेकिन एग्जिस्ट करता है, कैसे एग्जिस्ट करता है? गोवा ने कानून पारित किया था? नहीं, गोवा ने कानून पारित नहीं किया था। गोवा में जैसे आपको पता है कि 1960-61 से पहले पोर्चुगीज रहा करते थे, तो जो ये पोर्चुगीज थे पर्टिकुलरली जो पोर्चुगल के का शासन था, तो उसके बाद हमने गोवा को इंटीग्रेट किया था भारत में, है ना, ये जैसे आप इतिहास में पढ़ेंगे इसको। तो उसके पहले ना जैसे गो, जो जो पोर्चुगीज का शासन ना गोवा में भी था, दमन दीव में भी था, ये बात थोड़ा ध्यान देने वाली है। तो गोवा दमन दीव में जो कानून चलता था, पोर्चुगीज 1867 में कानून लेकर आए थे Uniform Civil Code का, कि वो कह रहे थे कि हम फर्क नहीं करेंगे हिंदू मुसलमान क्रिश्चियन ईसा जो है ना जो जो जू है ना, इनमें हम फर्क नहीं करेंगे। तो और पारसी है ना, जैसे यहाँ पर आपने पारसी भी लिख लो, पारसी भी लॉ अलग ही रहता है, तो है ना, तो इनमें फर्क नहीं करेंगे। तो एक कॉमन कोड लेकर आइए, कॉमन कोड लेकर आए तो वो 1961 में जब गोवा आज़ाद हुआ, उसके बाद एक गोवा दमन दीव एक्ट आया था उन्नीस सौ बासठ में, तो उसमें कहा गया कि जो जो भी चीज़ें चल रही हैं पोर्चुगल के टाइम से, जो कानून चल रहे हैं वो कंटिन्यूड रहेंगे, कंटिन्यूएंस ऑफ पोर्चुगीज लॉ, ये कानून लाया गया 1962 में। एंड अगर कभी बदलना होगा तो हम अलग से कानून ला के बदल देंगे, तो ये बदला नहीं गया कभी से, इसीलिए गोवा में UCC देखने को मिलता है। तो गोवा में UCC देखने को मिलता है एक, इसीलिए कि कोई अलग से कानून नहीं है, वो पोर्चुगीज का ही कानून चल रहा है। लेकिन इसीलिए Uttarakhand शायद पहला ही हमारा ऐसा जो राज्य बन गया जहां पर Uniform Civil Code का bill पारित करने की बात शुरू हो चुकी है और bill पारित हो जाएगा जब गजट नोटिफाइड हो जाएगा, फाइनल लॉ आएगा, तो हम उसका और एक ग्रेटर एनालिसिस करेंगे। मैं जो हमारे मित्र हैं पर्टिकुलरली और जो एक सुप्रीम कोर्ट के में बैठते हैं जो और सुप्रीम कोर्ट के एक एडवोकेट हैं पर्टिकुलरली और एक यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर, तो दोनों को ही मैं बोलूँगा लॉ के प्रोफेसर हैं कि आके हमें अच्छे से और समझाएं कि क्या क्या इसमें provisions और डिटेल में, क्योंकि जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ वो चीज़ें थोड़ी सी आपको शायद लगेगा कि अरे सर ये तो इतना डिटेल में है, ऐसे कैसे समझ आएगा? तो इसलिए जितना हमें UPSC के लिए चाहिए मैं उतना चाहता हूँ बताना आपको। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है कि शेड्यूल्ड ट्राइब जो हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स इनसे एक्सक्लूडेड हैं, ठीक है, क्योंकि ऐसा किसी धर्म का पालना में नहीं आते वो, तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स इससे एक्सक्लूडेड हैं। ये इंपॉर्टेंट एक कंसिडरेशन था कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स का क्या होगा, उन्होंने खुद भी अपनी कमेटी बनाकर ये बात भी कही थी। ओके, अब जैसे गोवा के बारे में हमने बात समझी, यहाँ पर गोवा का इतिहास समझा हमने, फीचर्स जाने वहाँ पर। तो गोवा में पर्टिकुलरली अब यहाँ पर यही एक बात है कि, कि बहुत से ऐसे कानून हैं जो जब जनरली जब आप देखते हैं ना जैसे कानून, तो ना वो, वो औरतों को बहुत ज़्यादा अच्छी लाइट में नहीं देखते, है ना। जैसे भी ट्रेडिशनल हम उसमें हम बहुत जगहों पे देखते हैं कि औरतों के साथ थोड़ा अन्याय रहता है कि प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं मिलता। तलाक की बात समझी थी हमने, तो औरतें तलाक नहीं दे सकती, मर्द दे पाते हैं, है ना। वेरियस धर्मों में जैसे इवन की हमने देखा था जब वो ट्रिपल तलाक की बात थी तो ट्रिपल तलाक में भी था, औरतों की तरफ ही थोड़ा अनइक्वल नजर आता था। तो इसलिए UCC जब लाने की बात है तो थोड़ा यहाँ पर विमेन को भी फोकस में लाया गया है। जैसे अब आपको मैं चाहता हूँ जैसे दो तीन बातें बताना कि जो मुस्लिम लॉ में बदलाव क्या है मैरिज को लेकर, कि पहले जैसे ना दो तीन कुछ प्रोविजन थे, ट्रिपल तलाक तो चलो पहले ही हटा दिया गया था, उसके बाद अभी जैसे कुछ प्रोविजन है यहाँ पे अगर आप देखें कि ना जो एक प्रोविजन है जैसे जो इद्दत की, निकाह हलाला की, उसकी बात नहीं की गई कि हम इसको रिटेन नहीं करेंगे, रिटेन नहीं करेंगे इसका मतलब इसको क्रिमिनलाइज कर दिया गया है, ठीक है। इद्दत का मतलब होता है अगर किसी की शादी जो के बाद अगर divorce देते हो तो कुछ एक टाइम पीरियड तक आप शादी दोबारा नहीं कर सकते, तो हटा दिया गया है कि अगले दिन भी चाहे शादी करना की जा सकती है, ठीक है। तो निकाह हलाला कि अगर let's say किसी ने जो पहले शादीशुदा थे फिर divorce दिया, divorce देने के बाद दोबारा चाहते हैं शादी करना, तो पहले किसी और के साथ जाकर सेक्स करने का प्रोविजन भी था, तो उसको भी हटा दिया गया, क्योंकि ये विमेन के थोड़ा एंटी विमेन माना जाता है और विमेन को अनइक्वल पेडेस्टल पर रखता है, तो इसीलिए इसको यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया। इंक्लूड नहीं किया गया मतलब एक तरह से माना जा सकता है हटा दिया गया। ओके, ठीक है। तो अब divorce को लेके, सक्सेशन को लेकर जो कि अनइक्वल था कि पर्टिकुलरली जैसे अब एक प्रॉपर्टी में एक टाइप होती है, जैसे अगर किसी ने अपनी अगर विल नहीं की हुई, टेस्टामेंट नहीं दिया हुआ, उसको इंटेस्टेट कहते हैं। कि इनटेस्टेट कि टेस्टामेंट मैंने नहीं बताया कि मेरे मरने के बाद, जैसे मान लीजिए मैं अभी बैठा हूं आराम से और मैंने ऐसे कोई अपनी विल नहीं बनाई हुई कि मेरे मरने के बाद मेरी जो प्रॉपर्टी होगी किसको जाएगी, तो है ना, ऐसे कोई विल नहीं बनाई, मुझे लगता है अभी मेरी मौत नहीं होने वाली तो मैंने नहीं बनाई, लेकिन let's say हो जाती है, तो उस केस में जो मेरी प्रॉपर्टी है वो कैसे किसी कानून के द्वारा ही जो जो लोगों में बांटी जाएगी, तो उसको इंटेस्टेट कहते हैं। तो लेकिन इंटेस्टेट और विल दो तरह की ही प्रॉपर्टी रहती हैं, ठीक है, कि मैंने विल की हुई है या मैंने नहीं की हुई। तो अब यहाँ पर इस पर भी बदलाव किए गए हैं सक्सेशन की कैसे प्रॉपर्टी डिवाइड होगी, एंड पॉलीगेमी बाइगेमी पर अभी यहाँ पर बैन लगा दिया कि एक वक्त पर मल्टीपल शादियां नहीं की जा सकती। गोवा में भी ये प्रोविजन था, ठीक है।
कि चाहे आप किसी भी धर्म से आते हो, एक वक्त पर मल्टीपल शादियां नहीं की जा सकती। लेकिन हमारे पास वेरियस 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 रिपोर्ट्स बताती हैं कि अक्रॉस रिलीजन्स पॉलीगैमी का जो इंस्टेंस है वो घटता जा रहा है, पॉलीगैमी नहीं होती। अब हम इसको सोशो में क्या बोलते हैं पर्टिकुलरली, इसको बात को अगर आप ध्यान देना चाहो तो सोशो में क्या बोलते हैं, ऐसा नहीं है कि लोग जीवन भर एक ही जो लाइफ पार्टनर के साथ जी रहे हैं, लोग एक बार शादी करते हैं, लेट्स से उसके बाद डिवोर्स करते हैं, फिर अगली शादी, फिर डिवोर्स, है ना। इसको कहा जाता है दोस्तों, क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है सीरियल मोनोगेमी, है ना। है तो एक वक्त पर एक ही पार्टनर है, एक वक्त पर एक ही पार्टनर है, लेकिन लाइन से पार्टनर बदलते रहते हैं। जैसे कि एक बीवी, फिर उसके बाद divorce, दूसरी बीवी, या फिर मर्द, है ना, जैसे भी आप समझ सकते हैं उसको। ओके, सीरियल मोनोगेमी का अभी जो ट्रेंड बढ़ता है, ये सोशल में सवाल पूछा जाता है, आपको सोशल इश्यूज में सवाल पूछा जा सकता है कि सीरियल मोनोगेमी बढ़ रही है, घट रही है, कैसे, है ना, इस पर सवाल बन सकता है। तो अब भारत में इसीलिए हम देखते हैं जैसे अब कि और हिंदू में भी यहाँ पर जो बदलाव की बात हो रही है, bill आएगा फाइनली जब एक्ट बन के गजट में आएगा तो पता लगेगा। अब ना दो तरह की प्रॉपर्टी रहती है, इसको जिसको हम कहते हैं को पार्सनरी राइट, कि कौन कौन हकदार हैं प्रॉपर्टी के, कौन कौन हकदार हैं। अब ना प्रॉपर्टी ना दो तरह की होती है दोस्तों, इसको ना ध्यान देना यहाँ पर। दो जो दो तरह की प्रॉपर्टी कौन सी है, जैसे मान लीजिए आपके पिताजी की प्रॉपर्टी में आपका हक है, है ना, जो आपके फादर हैं उनकी प्रॉपर्टी में आपका हक है। तो एक तो प्रॉपर्टी है जो दादाजी या उनके पिताजी ने बनाई होगी, जिसको हम कहते हैं काइंड ऑफ एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कहते हैं, है ना, एंसेस्ट्रल। उसमें जैसे ही आप इस परिवार में पैदा हुए थे आपका हक बन गया ऑटोमेटिकली, है ना, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में। एक है पिताजी ने खुद अपनी तनख्वाह से पैसे कमाए और उसके बाद खुद ही प्रॉपर्टी बनाई, वो कहलाती है सेल्फ एक्वायर्ड, है ना। तो इनके डिवीजन के लॉ अलग अलग थे। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पे आपका पैदाइशी हक है, बिना आपकी इजाजत के पिताजी नहीं बेच सकते। लेकिन सेल्फ एक्वायर्ड वो जो मर्जी करें, बेचें, जैसे मर्जी करें, उन पर आपकी आपकी कोई वहां पर आपका हक नहीं है अनटिल ही इज अलाइव, है ना, अनटिल ही इज अलाइव. लेकिन इसमें अब यहाँ पे बात लिखी हुई है कि जैसे आर्टिकल में कि कि को पर्सनरी राइट्स हैं under Hindu Succession Act do not find mention, कि अब शायद इसमें ये डिफरेंस हटाने की बात हो रही है सेल्फ एक्वायर्ड और जो एंसेस्ट्रल में, ये हमें फाइनल पता चलेगा कि कैसे होगा, है ना, और कि किसका कितना हक है। लेकिन मैं आपको एक बात चाहता हूँ यहाँ पे एक्स्ट्रा बताना, एक विनीता शर्मा केस है 2020 का, ये इंपॉर्टेंट केस है, लैंडमार्क जजमेंट की तरह देख सकते हैं। 2005 में अमेंडमेंट हुई थी दोस्तों एक हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 में, सेक्शन 6 है इसका। तो इसमें अमेंडमेंट हुई थी कि ना कि जिसमें लड़कियों को भी कहा गया था कि आप भी अगर हिंदू अगर फीमेल हो, आप भी को पार्सनर हो, आपका भी हक है प्रॉपर्टी में। लेकिन ये इंप्लीमेंट नहीं होता था कि पिताजी के जीते जी भी है, मरने के बाद होगा, बहुत सारे केसेस, अलग अलग तरह की डिबेट चलती थी। 2020 में finally it was settled by the court कि जहां पे कहा गया था कि लड़कियां उतनी ही हकदार हैं जितने लड़के हैं, सेम लेवल पर लाके खड़ा कर दिया गया। और इसीलिए अब इसको फाइनली अब हम UCC में देखेंगे कि बाकी जगहों पर भी ये इंप्लीमेंट होगा अक्रॉस वेरियस रिलीजन्स, ठीक है। तो ये लड़कियों के लिए इसीलिए ऐसे माना जाता है पर्टिकुलरली कि might be a game changer for women, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पर इसीलिए, लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ है जो बहुत डिबेट में चल रही है, वो ये है कि UCC में के तहत और इवन बाकी भी और जगह पर कि जो अगर आप जैसे अभी ना जैसे हम देखते हैं कि मैरिज है पर्टिकुलरली जो मॉडर्न जो वर्ल्ड में मैरिज के थोड़े से जो इंस्टेंस हैं वो घटते जा रहे हैं, लोग शादी नहीं करते, क्योंकि शादी के साथ आप सिर्फ शादी ऐसे नहीं होता ना कि दो लोगों का बंधन है, नो नो, शादी तो पहले दो परिवारों का बंधन है, उसके बाद शादी में कानून भी आपको बांध के रखता है कि इतना ईजी नहीं है कि आप एकदम से छोड़ के चले जाएं, आपकी प्रॉपर्टी, आपके बच्चे, आपकी जो और जो वेरियस जो चीज़ें साथ में जुड़ती हैं वो कानून उन पे बहुत लागू हो जाता है। तो बहुत से लोग इतने तामझाम में अब चाहते नहीं पढ़ना, मॉडर्न लाइफ है, बहुत ही लोग एस्पिरेशनल हैं। तो अब लोग क्या करते हैं यहाँ पर पर्टिकुलरली कि वो कह रहे हैं कि चलो हम इकट्ठे रह लेंगे, है ना, इकट्ठे रहना पसंद करते हैं, उसको कहते हैं लिव इन, है ना। लेकिन लिव इन पर अभी कोई कानून ऐसे वगैरह नहीं थे। UCC में बात हो रही है कि अगर लिव इन में हो आपको रजिस्टर करवाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर भी अगर कुछ प्रॉपर्टी बनती है नहीं बनती है, क्योंकि सडनली वहाँ पर शादी के बाद जो एकदम से ऐसा देखने को मिलता है कि जो लड़की है, क्योंकि जैसे ना मोस्ट ऑफ द केसेस में आप जैसे भी मर्जी आप इसको समझ के देखिए कि पेट्रियार्कल वर्ल्ड में, पर्टिकुलरली पेट्रियार्कल वर्ल्ड में आप देखते हैं कि लड़की पर ज़्यादा जो घर का काम करने का, लेट्स से अगर बच्चे पैदा होते हैं तो बच्चों को संभालने का ज़्यादा वहाँ पर जिम्मा रहता है। तो इसी कारण से लड़कियाँ जॉब पे नहीं जा पाती, जॉब पे नहीं जा पाती तो प्रॉपर्टी कैसे बनाएंगी, प्रॉपर्टी नहीं बनाएंगी अगर तो डिपेंडेंट ही रहने वाली हैं इन केस अगर डिवोर्स वगैरह हो जाता है या सेपरेशन हो जाती है। तो उस केस में थोड़ा ज़रूरी भी है कि लड़कियों को भी इंश्योर किया जाए कि लड़की कानून इंश्योर करे कि लड़कियां अगर लेट्स से कि तलाक हो जाता है या फिर लेट्स से लिव इन में रह रहे थे, जॉइंटली कुछ प्रॉपर्टी बनाई उन्होंने इकट्ठे रहते हुए, एंड तो उसमें लड़की को हक मिले, है ना। तो ये लड़की को मिल, हक मिलने की बात रहती है। तो इसका, इसका मिसयूज एटसेट्रा भी है ऑफ कोर्स, लेकिन उस पर भी यहाँ पे कानून होना चाहिए। लेकिन अगर हम साधारण बात करें, पेट्रियार्कल वर्ल्ड की बात करें, तो यहाँ पे आपको दिखता है कि लड़कियों को हक मिलना चाहिए, है ना, लिव इन में, क्योंकि लड़कियां घर रहकर घर संभालती हैं एंड घर में बच्चों को संभालती हैं, तो जॉब नहीं करने जाती, तो they are losing out on financial independence, तो इसीलिए कानून उनकी रक्षा करता है। तो अब यहाँ पर लिव इन की बात भी की कर दी गई है, इस पर बहुत बवाल भी हो गया कि रजिस्टर करवाना पड़ेगा आपको लिव इन में। तो दोस्तों ऐसा पहली बार नहीं है कि कानून लिव इन को लेकर को चाहता है कि यहाँ पर इंटरफेयर करना या फिर अपने आप जो इसको रेगुलेट करना। इसके पहले भी तो सुप्रीम कोर्ट ने जब जो डोमेस्टिक वायलेंस है, डोमेस्टिक वायलेंस तो पहले सिर्फ और सिर्फ मैरिड लोगों पर एप्लीकेबल था कि जो शादीशुदा है, लेकिन नहीं, लिव इन में भी लोग रह रहे थे, उनमें डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप लिव इन पहली बार डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने रिकग्नाइज किया था कि अगर यहाँ पर भी अगर किसी के साथ अगर कोई वायलेंट कोई एक्टिविटी होती है तो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के तहत उसको रजिस्टर किया जा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलरली पहली बार कोई देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए ये डिबेटेबल चीज़ें हैं, समाज के साथ जुड़ी हुई चीज़ें हैं, समाज इस पर बहुत रिएक्ट करता है, सदियों से चली आती हैं कोई चीज़ें, एकदम से कानून बनता है, कानून कुछ इसको दिशा बदलने की कोशिश करता है। तो इसलिए आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहाँ पर law is becoming an agent, है ना, लॉ एजेंट बन रहा है किसका, एजेंट ऑफ सोशल चेंज, कि लॉ एक सामाजिक बदलाव लाने का एक एजेंट बन के आता है। अदरवाइज ना उल्टा होता है, अदरवाइज जैसे आप अपने प्रतिनिधि भेजते हैं और वो जाके पार्लियामेंट में और विधानसभा में बैठते हैं और वो फिर वो जो वो जो बदलाव लाने के लिए भेजते हैं कि ऐसा कुछ करना ऐसा कुछ करना, वो कानून पारित करते हैं, है ना। लेकिन ऐसा भी होता है कि बहुत बार जो कानून बनाने वाले हैं वो समाज को बोलते हैं चलो अब बदलने का वक्त आ गया है, थोड़ा बदलो, थोड़ा प्रोग्रेसिव करते हैं, थोड़ा सबको इक्वल हक देते हैं, है ना। और इसीलिए तो जैसे अभी जो मॉडर्न फिनोमेना है ना, बहुत ज़्यादा नेशंस का बनना और नेशंस के साथ साथ एक कॉमन आइडेंटिटी का आना, तो इसीलिए कॉमन आइडेंटिटी, UCC एटसेट्रा, ये डिबेट आपको होती हुई दिखेगी आने वाले टाइम में, और ज़्यादा दिखेगी। हमारे 1950 में अगर हम Constitution में बात करें, वहाँ पे डीपीएसपी में लिखा गया था कि अगर हमें चाहिए UCC लेटर टाइम में, तो अब हमारे बहुत सारे लॉ मेकर्स मानते हैं कि वक्त आ गया है सोशल चेंज लेकर आएँ एंड UCC पारित करें। तो इस पर आपकी राय भी जो क्या मायने रखती है, क्या इस पर आपको लगता है कि आपके पास क्या पर्सपेक्टिव है, प्लीज़ बताइए कमेंट्स में। ज़रूरी है कि ना डिबेट चले, ज़रूरी है कि आप आपस में बात करें, क्योंकि ये अब जो जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उससे जुड़े हुए कानूनों की बात हो रही है एंड उनसे जुड़े हुए कानून अब पर्टिकुलरली जो हम हर वक्त जी रहे हैं ज़िंदगी उसमें लागू होते हैं, है ना। तो इसीलिए अब ये डिबेट और थोड़ा गहराएगी, तो और चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इसको मत भूलना, मैरिज, divorce, inheritance, adoption, ये चार चीज़ें रहती हैं। एसटीज इससे इंक्लूडेड हैं, जो एक्सक्लूडेड हैं, बाकी सभी धर्मों को अब ये इक्वली अप्लाई होना शुरू हो जाएगा फ्यूचर में। कहाँ पर? Uttarakhand में। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अपने अगले लेक्चर्स में। ये ऐसे कुछ एडिटोरियल्स हैं, बहुत जगह पर मैं देख रहा था कि कोई डिस्कस नहीं कर रहा था और मुझे लग रहा था बताना चाहिए, बच्चों के साथ शेयर करना चाहिए इंपॉर्टेंट चीज़ें कम से कम, तो इसलिए मैंने इस पर लेक्चर बनाया। क्या लगता है आपको फ्यूचर में क्या होने वाला है? प्लीज़ कमेंट्स में पक्का बताना, मजा आता है पढ़ के, है ना। और थोड़ा सा डिबेट चलती है, हम आपके साथ हम भी पार्टिसिपेट करते हैं, अच्छा लगता है। ऑल राइट, टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।